सुबह उटने में जोर आता है पढ़ते टाइम नीद आती है इतनी ठंड में मुझसे उड़कर नहीं पड़ा जाता यार कल से पक्का सुबह जल्दी उड़ जाऊंगा कभी पूछा है अपनी मासे की वो सुबह बिना किसी के जगाए चार बजे क्यों और कैसे उड़ जाती है कभी पूछा है अपने पापा को नाइट सिफ्ट से आने के बाद की पापा कहीं रात को ठंड तो नहीं लगी आपको कभी पूछा है अपनी मासे की कितनी बार रसोई की जल्दी बाजी में उनकी उंगलिया जली है ये सोच कर कि कहीं खाना लेट हो गया तो बस इस टेंट पर अगली बस का वेट करना पड़ेगा थोड़ा सा सोलो शायद एक्जाइम की टेंशन कम हो जाए तुम टेंशन चे बसने के लिए सोते हो और तुमारे पापा तुमारी ही फ्यूचर की टेंशन दूर करने के लिए जागते है तुम किताब सामने रखकर खाबों की दुनिया में खोई रहते हो तुमारी मम्मी तुमें सामने बैठा देखकर अगली साल की स्कूल डिसाइड करने की टेंशन में रहती है तुम्हारे दिमाग में वीकेंड पर दोस्तों के साथ घूमने की प्लैनिंग चल रही होती है वही तुम्हारे पापा के दिमाग में अगले मंद की फीस की टेंशन चल रही होती है अगली बार जब तुम्हारे पापा अपने जेब से तुम्हारी टूशन फीस निकाल कर देना तब पूछना कि उनके जेब में उनके खर्चे के लिए तो पैसे बच रहा है ना किताब सामने होती है लेकिन तुम फ्यूचर और पास्ट की दुनिया में ही खोए रहते हो क्योंकि तुम सिर्फ इसलिए पढ़ रहे हो क्योंकि तुम्हें हर कोई पढ़ने के लिए बोलता है और बार बार पढ़ने के लिए सुनकर तुम बस पढ़ते जाते हो बिना यह सोचे कि तुम्हें आखिर पढ़ना क्यों है क्यों पढ़ना है तुम्हें कभी सोचा ही नहीं है तुमने इस बात का जवाब जवाब छोड़ो क्वेशन भी नहीं आया होगा आपके दिमाग में क्यों भाई किसे बचने की कोशिश कर रहे हो और क्या सोच रहे हो ममी पापा को दोखा दे रहे हो या दोस्तों को या टीचर्स को भाई तुमना बहुत ज़्यादा भोले हो तुमें अभी तक ये भी नहीं पता कि तुम किसी और को नहीं बल्कि खुद अपने आपको दोखा दे रहे हो क्यों अपने आपको यार 12 लाक वाली कार के फरजी सपने दिखा रहे हो कोई बंगला और आईपेड नहीं मिलने वाला तुमें ऐसा पढ़ने का ढोंग रिचा करके ये जो मोबाईल पे तुम डेली दिन में सो बार फेस्बुक और वाटसप चेक करते हो ना उससे कई गुना तुमारे ममी पापा तुमारे फ्यूचर के बारे में सोचते हैं और जब तुमारा चोटा भाई या एक दिन तुमारा लड़का बढ़ा होकर आईफोन या लैप्टोप या बाइक मांगेगा ना तब तुम समझोगे कि बच्चे की एक जिद पूरी करने के लिए पैरेंट्स को अपने खुद के सपनों से कितना बड़ा कॉंप्रमाईज करना पड़ता है और तुमारा पड़ाय में मन इसलिए नहीं लग रहा क्योंकि तुम सिर्फ पास होने के लिए या फिर कहीं पर सलेक्ट होने के लिए पढ़ते हो भाई तुम्हें तो टाइम ही नहीं अपने आपसे दो मिनट ये पूछने का कि आखिर सब लोग तुम्हें पढ़ने के लिए क्यों बोलते हैं तुम्हें पढ़ाय बहुत हाड लगती है क्योंकि तुम्हें फेस्बुक, वाटसब, इंस्टाग्राम इजी लगता है सुबह देर तक सोना इजी लगता है, विस्तर में लेटकर मोबाईल से पढ़ना इजी लगता है वेड़ा अपने पापा को भी बोल दो कि विस्तर में लेटकर डूटी कर ले अपनी मम्मी को भी बोल दो कि सुबह जल्दी उटकर परेशान होने की जरूत नहीं है जब तुमारे मम्मी पापा तुमारे लिए लेट करके खाना नहीं मना सकते, तुमारे लिए पैसे कमाने के लेट कर नोकरी नहीं कर सकते, तो तुम क्या जादू मंतर चला दोगे बिस्तर में लेटे लेटे? कल पढ़ूँगा, शाम से पढ़ूँगा, मंडे को टाइम टेबिल से पढ़ूँगा, हाफ एल एक्जाम के बाद पढ़ूँगा, ठंड कम होगी तब पढ़ूँगा, गर्मी कम होगी तब पढ़ूँगा, कल से जल्दी उटकर पढ़ूँगा, दोस्त के नोट्स में लेग और ना ही किसी दोस्त के नोट से तू टौपर बन पाएगा हाँ, सही सुना तुने, मैंने बोला टौपर एक बार और सुन ले, टौपर तू टौपर बनने के लिए पैदा हुआ है तो अपने पापा को नाइट डूटी के चकर से आजाद करने के लिए पैदा हुआ है खुद बिस्तर में लेट कर मोबाइल चलाने के लिए नहीं और रुक एक बार तुने कल क्या कहा था? कि एक्जाइम के दो दिन पहले important questions पढ़ना काफी होगा तेरे लिए अपने पापा को भी बोल दे कि वो भी तुमारी फीज चुकाने की last date से दो दिन पहले ही काम पर जाए जब वो पूरा महिना काम करते है तुमारी फीज चुकाने के लिए ध्यान रख बेटा दुनिया को तब ही अंडर रख पाएगा जब खुद को अंडर रखेगा इस दिमाग को बोल दे कि भाई दोखा देना बन कर तुम और सुन ले अपनी दिल की आवाज को कि तरे लिए जिन्दगी के क्या माइने है और उसके लिए पढ़ाई क्यों जरूरी है किसी ने तेरा दिल तोड़ा है किसको तुझे कुछ बन के दिखाना है बेड़ा भले ही नोकरी ना लगे और भले ही तुम नोकरी ना करना चाहो लेकिन ये जो किताबों भी जो ये नोलेज भराना जो अकसर देख रहे ही तुम ये तुम्हें जिन्दगी में किसी ना किसी मोड पर किसी प्रोब्लम से जरूर निकालेगा इसलिए जितने भी बड़े लोग हुए ना उनों इस बात को पैचाना है और पढ़ना कभी नी छोड़ा है कल से तु सुबह जल्दी उटकर पढ़ेगा और रोज अपने पैरेंट्स भाई वैन या रूमेट्स को सर्प्राइज देगा और ये काम तुझे अगले 30 दिन तक रोज करना है फिर देखना अगर 31 वे दिन तू उटकर अपने आप नहीं पढ़ने लगेगा तो तु दोस्तों की साथ Facebook WhatsApp पर टाइम वेस्ट नहीं करेगा जितना टाइम तु फेस्बुक WhatsApp पर बिताता है ना उतना अपने ममी पापा के सपने जानने में लगा जिससे तु किताबों को कभी बोरिंग नहीं समझेगा और जिस कार को वो अभी तक छू भी ना पायो ना उसम पैज बूड़े tablespoons जिस अपार्टमेंट के गाड ने उनको सामने खड़ा भी ना ने दिया उसी अपार्टमेंट को खरीद कर और तोड़ कर तुम वहां पर अपना दो मंजील का बंगला खड़ा करके parents को gift कर जिस स्कूल जिस जगे को तुमारे पेरेंट्स बड़ा समझते हैं न वहीं पर तुम अपने ग्यान का दबदबा बनाओगे और अपने पेरेंट्स को प्राउड फिल करवाओगे आ यार अब तो कुछ बड़ा कर ले खुद का नाम कर ले पढ़ने का मकसद ढूंड ले और ममी पापा के और खुद के कुछ अधूरे सपनों और कुछ बहुत बड़े सपनों को अचीव कर ले सोसने और करने से ही होगा उठकर पढ़ने से होगा आज कितना ही छोटा क्यों ना हो तू पर कल तो नाम तेरा ही होगा जय हिंद इस वीडियो को हर हिंदूस्तानी स्टूडेंट तक पहुंचाएं और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो यूटूब के टॉप और स्विले चैनल को सब्सक्राइब करें